हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू आल इन मा यूटूब चैनल आलके इंग्विस क्लासेज आईए बच्चो आज की इस वीडियो में चेप्टर नंबर फोर ग्लिम्सेज आफ इंडिया का जो पहला पार्ट है ए बेकर फ्राम गोवा रिटेन बाई लूशियो रोडरी ग्यूज से जो हम सार्ट लॉंग पैसेज और इसकी ब्रीफ समरी जाने तो लेट उस स्टार्ट आवर टॉपिक तुड़े बिदाव डिले फिस अछ टॉछ प्राम जाफ ऱाफ बेकर फ्राम गोवा कि एसे शित्वी डिलेटाखर लॉश डॉप खिर 2 Image बेकिंग इस अस्पेक फिगोवा कुल्चर. जार रथर रिम्र दाय रहिस चाहँ हुड्गवाच थेज़ू है। जासे थे बेकर, रही हपी इविछ थे इंग, जाव रूँ तो के भी इंग। देख रम्टु फिटाब्च इव बवाग ग्योट कर दो, at last the author tell us that baking was indeed a profitable profession in the old days the baker and his family never starved he his family and his servants they were always looked happy and prosperous my dear student in this way this chapter comes to an end and i hope that you will have understood the summary of a baker from goa the first part of gömsele of death तुए बच्चों आईए अब इस पाट से हम जो है जो महत्पून्र पहला पैसेज राजिय। प्रकासन बुक में है उस पैसेज के प्रत्मुत्तर को समझें तुए जो फ़स्ट पैसेज बेकर से हैये के बीकर डाट डाट करके नोन आज पैडर इन गोवा ये बच्चो जो है वरिजिनल पैसेज है जो आपके पेपर में छपा रहेगा और उसके नीचे बच्चो जो है दो प्रस्ण दिये जाएंगे लेकिन यहाँ जो एक साइज के लिए चर्चर प्रस्ण है तो आप अप मनलब जो आर्मी एक स्ट्रेट यह जो पैसे चपा इसमें आर्मी सब्धाया बीच में तो यह गर्धांस जो है मandeलब किसे संबंधित है कि एदे ख्राम होता है इस ट्रेट मतलब यह जो गर्ध लिया गया पैसे उपर चपा है यह किस पाट से जो है related है और आर्मी सब्द से क्या मतलब है तो बच्चो इसका उत्तर बनेगा The EARP इज र्रिलेटेट टू lips पर्टि ग्यूज आर्मी म arrays गंड़ां, एक पर्टि ग्यूज आर्मी से जिसको हिंदे में पूर्त गाली कह सकते हैं पूर्ट गाली सेना से संबंदित है बच्चों, question number 2 इस प्रकार से है The traditional Portuguese bread makers are called तो बच्चों, traditional इस परमपरागर जो पूर्ट गाली ब्रेड बनाने वाले लोग होते थे उन्हें जो है, क्या कहा जाता था तो इसका आंसर होगा बच्चों The traditional Portuguese bread makers are called paiders तो इन्हें बच्चों जो है, paiders के नाम से जाना जाता था गोवा की society में, जैसा हमने कहानी पढ़ा है और अभी समरी में देखा और सुना है तो बच्चों, I hope जो है, यह पहले passage का दोनों प्रस्ण और दोनों उतर आपको समझ में आ गया होगा आईए बच्चों, पहले ही passage का हम तीसरा प्रस्ण देखें Are there some traditional bakers present in India? तो बच्चों, यहां इंडिया की बजाए बच्चों जो है चलिए इंडिया इसा ही है तो क्या भारत में अभी भी कुछ परमपरागत ब्रड बनाने वाले लोग जो हैं तो बच्चों इसका उत्तर बनेगा कि हाँ, हाँ है तो इसका उत्तर होगा Yes, still there are some traditional bakers present in India बच्चों जो इंडिया वर्ड है हो सकता है आपकी पेपर में गोवा करके आए तो जहां इंडिया सब्द है वहां आप क्या करोगे गोवा लिख दोगे और उत्तर इस प्रकार से हो जाएगा Yes, still there are some traditional bakers present in गोवा बच्चों इंडिया रहेगा तो इंडिया करके आप लिखोगे ऐसा आप जानने हो नेक्ट और लास्ट प्रस्ण पहले पैसे का इस प्रकार से है इस बेकर्स ब्रोट ब्रेट्स टुदी हाउस इंडिया डॉट डॉट बच्चों आपसनल है इसमें चार आपसन रहेंगे इबिनिंग आप्टरनोन मॉर्निंग और नाइट तो इन चारो आपसनों में से जो मारा उत्तर बनेगा वो मॉर्निंग सही जाएगा इसका करेक्ट आंसर होगा कि दीज बेकर्स ब्रोट ब्रेट्स टुदी हाउसे इन दी मॉर्निंग तो इस प्रकार से इस प्रकार सब्सक्राइब तो बच्चों इस पार्ट में जो महात्पूर्ण प्रस्न चार से पांच बन रहे हैं वो आप सभी बच्चों के लिए जो स्क्रीन पर सौर्ट आंसर टाइब कोश्चन का जो पहला कोश्चन बहुत ही इंपोर्टन है आने आएक है बच्चों बोड एक्जाम में कि वाट डिड द बेकर डू फर्स्ट वंस ही रीच्डे हाउस मलब जब बेकर लोग घर किसी की घर पहुंचते थे तो सबसे पहले क्या करते थे तो बच्चों घर पहुंचकर बेकर लोग जो है सबसे पहले क्या करते थे आईए हम इसका करेक्ट उतर समझें तो बच्चों इसकी जो हिंदी बनेगी कि बेकर सबसे पहले जो जो किसी के हाँ पहुंचते थे गोवा की गाहूं में तो सबसे पहले घर की महलाओं को जो है गूड मौर्निंग कहा कर जो है उनका अभवादन करते थे स्वागत करते थे देन ही उड़ फिर क्या करते थे वो पनी टोकरी को जो है वर्टिकल और दुवाकार बंस पर रख देता था and deliver the lobs to the servant और जो lofts होता था bread होता था उनको जो है servants को deliver करता था नोकरों को रोटिया या bread जो भी था उसको दिया करता था तो बच्चों इस परकार से I hope जो है यह first short answer type question और इसका answer आपको समझे में आया होगा तो बच्चो आप वीडियो कौन तक देखें लाइक करें, share करें, comment करें और इसी करम में बच्चो आईए हम इस पार्ट से हम दूसरा महत्पून प्रशन देखें तो दूसरा महत्पून प्रशन आप सभी बच्चों के लिए स्क्रिन पर इस प्रकार से है कि why was the baker's furnace essential in a traditional goa village अर्थाद बच्चो पारंपरी goa के गाउं में जो बेकर होते थे उनकी भठियां होना जरूरी क्यों होती थी पारंपरी goa के गाउं में बेकर की भठियां होना या जरूरी क्यों होती थी तो बच्चो according to the lesson let us see its answer its answer will be थोड़ा सा बच्चो long है फिर भी बहुत सटीक है तो different types of breads are essential during the different occasions bowling house had to be prepared during Christmas and other festival the mothers used to prepare sandwiches on the occasion of their daughter's engagement so the baker furnace was essential in a traditional goa village अर्थाद बच्चों इसकी जो हिंदी अनुवाद बनेगा कि विभिन आउशरों के दोरान विभिन प्रकार के bread जो है essential होते थे Christmas और अन तेवहारों पर तेवहार के दोरान बोलिन हास तैयार किया जाता था और daughters mothers uses to prepare means माताएं अपनी बेटियों की engagement पर सैंडविच तैयार करती थी इसलिए हम कह सकते हैं कि बेकर की भठी गोवा के गाउं में बड़ी आवश्यक हुआ करती थी कभी तो बच्चो इसमें बोलिन हास सब्द है जो एक परकार का कोई जो है फूड वहां का ब्रेट जैसा जो रहता होगा तो वहां पर यह सब जीजे होती थी इस परकार से बच्चो यह जो है this was the second question now see question number three describe the address of bakers अर्थार बच्चो जो गोवा के गाउं के baker's होते थे ब्रेट या लोफ को बनाने वाले उनके ड्रेस के बारे में जो है बताईए ड्रेस का बढ़न करिए कैसे कपड़े वोई लोग पहेंते थे और क्या विसे इस बातें उनके ड्रेस में हुआ करती थी आप इसका बढ़न करें So you have read the story and you all know the answer of this question Let us see the correct answer of this question कि the bakers had a peculiar dress earlier known as the It was a one piece long frog reaching down to the knees तो बच्चो ये इसका correct answer है कि बेकर्स के पास जो है एक peculiar dress हुआ करते थे peculiar means बच्चो अजीब औ गरीब जो है पोसाक हुआ करती थी जिसको पार्ट के आधार पर हम जानते हैं कि उनके ड्रेस को बेकर्स के ड्रेस को जो है कभाई के नाम से जाना जाता था इट वाज ए वन पेस लॉंग फ्रॉक ये कैसा होता था कि एक टुकडा लंबा फ्रॉक के जैसा होता था reaching down to the knees जो जो है बेकर के घुटनों के नीचे तक जो है पहुंचता था तो इस प्रकार से बच्चों I hope जो है आप कोश्चन नमबर 3 भी जो है समझ गए होंगे जो कि ये बेकर स्फ्राम गवा से चल दा है इसी करम में बच्चों आए जो हम कोश्चन नमबर 4 को देखें और उसका उत्तर समझें तो कोश्चन नमबर 4 बच्चों आप सभी के लिए इस स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार से है अर्थात जो है बेकर गाउं में जो है अपनी इंट्री कैसे किया करते थे बेकर अपना जो है गाउं में प्रवेश किस प्रकार करते थे क्या भी से इस बाते होती थी इसके बारे में आपको लिख रहा है तो बेकर यूज तो इसका जो उतर बना हिंदी में आप समझेए कि वेकर अपने बांस की जो है जिंगलिंग साउंड के साथ ध्वन के साथ प्रवेश करता था क्या करता था कि हिज वन हैंड सपोर्टेड उसके एक हाथ से जो है उपने सिर पर टोकरी को पकड़े रहता था और दूसरे से बांस को जो है जमीन पर पटक करके जो है जिंगलिंग साउंड करते हिए गाउं में प्रवेश करता था तो इस प्रकार से बच्चो इस वाज दी लास्ट आंसर एंड कोशन नाव लेट उस सी लॉंग आंसर चाहिए बच्चो इसका जो लॉंग है आप सभी बच्चों को पता है कि मिनिमम जो है लॉंग का जो आंसर बने उस सिक्स्टी वर्ड में होना चाहिए तो बच्चो थोड़ा सा टफ है लेकिन बहुत टफ काम नहीं है आप सारे प्रशन की जो है सारे पाठों की कहानी जानते हैं बड़ी आसानी से आप जो है लिख सकते हैं तो बच्चो इसका जो लॉंग है कुछ इस प्रकार से है लॉंग आंसर टाइप कोशन का जो प्रशन इस पार्ट से बच्चो ज़्यादा लांग बन नहीं पाएगा तो इस प्रकार से आपका यही अथवा करके जो दिया है इसी को आप देखिए समझेए तो बच्चो गोवा के गाओं में जो बेकर का लाइफ था वो हाउ आज मने कैसा लाइफ था वो किस प्रकार अपना जिंदगी जी रहे थे क्या कर रहे थे इसके बारे में आपको लॉंग आंसर देना है जिसका उत्तर बच्चो 60 वर्ड में मिनमम होना चाहिए तो बच्चो इसका आंसर आपके रिए स्क्रीन पर लिखा हुआ है कुछ इस प्रकार से कि बेकर वाज अन इंपोर्टन परसन इन वीलेज आप गोवा इन ओल्ड टाइम्स बेकर में इस मुझकल आपके बाढने ज्ञग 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 शाओ कि बेंद बोम्ब इस प्रकार्टन इप ग्षी से सब्साब्स ओंजग एंटाव ज्ञग ऑल्ड बेकर लॉग ज्ञग बोस्पर में में मिंद ट पर्यू इसमा परस्पतर अटना है फिजकल एपियरेंस तो बच्चो इस प्रकार से जो है गोवा के गाउं में जो बेकर का लाइप था होता था कि ए बेकर वाज ए इंपोर्टेंट परसन इन दी विलेज आफ गोवा इन ओल टाइम्स कि पुराने समय में गोवा के गाउं में जो बेकर हुआ करते थे एक महत्प बच्चो जब बेकर गाउं में प्रवेश किया करते थे तो उपने बांबू से बने हुए किसी डंडे से जमीन पर पटक पटक करके जो है बहुत ही अच्छी जंग जंग की आवाद निकाला करते थे ताकि गाउं वाले जो है समझ जाएं कि बेकर आ गया जैसे आज प्रकार से जो है वो अपनी प्रेजन्स बताने के लिए वो किया करता है पांशरी बजाना डमरू बजाना तो इस प्रकार से जो है यह गोवा के बेकर किया करते थे घर की मैलाओं को यह बहुत ही सम्मान दिया करते थे उनका श्वागत अभिवादन गुड मौनिंग कहे किया करते थे जो बेकर हुआ करते थे वो बच्चों के लिए फ्रेंड उनके कमपेनियन और उनके लिए गाइड भी हुआ करते थे बेकर हमेशा happy और प्रास्पर होते थे और उनका physical appearance जो है jack fruit जैसा हुआ करता था तो बच्चो I hope जो है आप short, long और prices सारी बातों को समझ गए होंगे तो आएए बच्चो इसी करम में इस part से जो है या प्रोज वाली किताब से बच्चो मैचिंग वड़ आता है तो आप सभी बच्चों के लिए चार सब्द मैचिंग वड़ के लिए इसके लिए बच्चपे विए हैं कालम A में देखोगे तो usually कालम B में देखोगे progressive दूसरा सब्द profitable के सामने proof, presence के सामने generally, prosper के सामने existence अब बच्चों इसको मिलाना है तो list C में इसका answer लिखा है कि usually को हम generally से मिलाएंगे profitable को हम gain से मिलाएंगे, presence को हम existence से मिलाएंगे और prosperous को हम progressive से मिलाएंगे तो बच्चों इसको जो है आप paper में क्या करिएगा, तीन ही word आएंगे, तीनों को आप आमने सामने लिखोगे ताकि आपको number मिलने में कोई दिख्कत माँ दिख्छे डिख्देग, इसमांने लिख्टंस ट्यूदग तो जसनीते विड़्योते को तो इस भीज सविदिए और में को आपको आपको ज sätt को एंगे प्जुलत हुचर। लिए!